Hello students, welcome back to this YouTube channel let's learn with rajnish sir classes. तो कैसे हो आप सभी? मस्त और बढ़िया होगे। आज के एक नए लेक्चर में आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे भाई। अभी अपन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 36 टू 40। आप लोगों ने प्लेलिस्ट में देखा, वेरी गुड। चलो क्वेश्चन नंबर 36 क्या ही बोल रहा है, आपके स्क्रीन पे लगा, रीड करो, मैं अभी रीड करता हूं, मजा आने वाला है, ठीक है। चलो, how is ethene prepared from ethanol, give the reaction. Ethene कैसे प्रिपेयर्ड होता है बेटा एथेनॉल से? एक बात समझा रहा हूं, एथेनॉल का एक प्रॉपर्टी बेटा डिहाइड्रेशन, नाम तो सुना ही होगा डिहाइड्रेशन का। यहां आ जाओ, यहां पे आओ, डिहाइड्रेशन है बेटा, डिहाइड्रेशन है, और डिहाइड्रेशन का मतलब होता है removal of water molecule from it. जिस कंपाउंड का डिहाइड्रेशन कराना है उस कंपाउंड से पानी पानी अलग करना है, बस समझ में आ रहा है। पानी अलग हो गया बेटा, that means dehydrate हो गया, डिहाइड्रेशन हो गया उसका। अल्कोहल का डिहाइड्रेशन कराना है, एक बात तो समझो कि C two H five O H को बोलते हैं बेटा alcohol, that means ethanol, that means ethyl alcohol है ये। सर इसको अपन C H three C H two O H नहीं लिख सकते क्या? क्यों नहीं लिख सकते सर, क्यों नहीं लिख सकते? मैंने बताया था आपको कि एथेनॉल का रिएक्शन जैसे ही कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में हो रहा है बेटा, 170 degree Celsius, near about 170 degree Celsius का टेम्परेचर दे देंगे बेटा। केल्विन में कितना होगा ये कमेंट बॉक्स में बता दो। 170 डिग्री सेल्सियस में कितने केल्विन होते हैं कमेंट बॉक्स में चाहिए मुझे आंसर। जैसे ही इतना इसको हीट करेंगे ना, यहां पे ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह काम करेगा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, उसको बिहेव कर रहा है। That means इस कार्बन का बेटा OH निकाल देना, इस कार्बन का बेटा OH निकाल देना, इस कार्बन से एक H निकाल दो, यहां का एक H निकलेगा, यहां का एक OH निकलेगा बेटा, तो H2O हो जाएगा। समझ में आ रहा है? H एंड OH मिलके क्या हो गया, H2O हो गया। That means पानी अलग हो गया। हम लोगों का टारगेट था बेटा कि पानी अलग करना है। अगर आप पानी अलग कर दे रहे हो that means आपने डिहाइड्रेशन करा दिया। डिहाइड्रेशन का मतलब होता है removal of water molecule from this compound. समझ में आया? यहां से बेटा जब OH निकल जाएगा, यहां से बेटा जब H निकल जाएगा, तो CH2 double bond CH2, that means बेटा यहां पे एथीन बन जाएगा। इसका नाम है बेटा एथीन, नाम तो सुना ही होगा एथीन। इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। एंड इसमें फंक्शनल ग्रुप पता ही, अल्कोहल मैंने ऑलरेडी बोल दिया, बट इसमें एल्कीन है ना, एल्कीन है ना, आपको बता दिया सर आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, ठीक है, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है। एल्कीन है बेटा और एथीन है, that means क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहा था यार, हमने तो पूरा रिएक्शन ही कर दिया, क्या बात है सर, है ना। चलो, how is ethene prepared from ethanol? Ethene को कैसे प्रिपेयर्ड करते हैं एथेनॉल से? सर आपने तो एथीन को प्रिपेयर्ड कर दिया एथेनॉल से। जब हम concentrated sulphuric acid as a dehydrating agent use करेंगे एट द टेम्परेचर ऑफ 70 degree Celsius, then we will get ethene. समझ में आया? एंड रिमूवल ऑफ पानी पानी है ना, रिमूवल ऑफ पानी पानी, पानी पानी निकलने को ही बोलते हैं डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन। समझ में आया? नोट किया जाए, कृपया करके आप नोट करें, कृपया करके आप नोट करें। अभी हम लोग आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं, लिखें क्या नेक्स्ट क्वेश्चन लिखें। देखो चलो इरेज करते हैं बेटा, ओ बेटा जी ठीक है, आपके सामने स्क्रीन पे जो भी पड़ा है ना उसको नोट कर लेना, नेम जिसका जिसका लिखा है ना सारा नेम लिख लेना, जिस स्टेटमेंट में लिखा है वो लिख लेना। देखो स्क्रीन पे लिखा हुआ आ रहा है कि एथे, अ, क्या लिखा है कि ethanol when heated with excess of concentrated sulphuric acid at the 443 kelvin it get dehydrating to give ethene, लिखा है ना, वेरी गुड, रीड कर लेना, ठीक है। चलो, और जो जैसे जैसे लिखा हुआ है वैसे वैसे आप लिख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं, मजा आने वाला है। 37 क्वेश्चन देखेंगे, आंसर भी आपके स्क्रीन पे ही लगाना पड़ेगा, थियोरेटिकल है चीजें, एक्सप्लेनेशन कर दूंगा मैं। बोल रहा है बेटा कि intake of small quantity of methanol can be lethal, ठीक है। अगर आप स्मॉल क्वांटिटी में मेथेनॉल ले लेते हैं तो क्या भाई ये लिखा है ना कि intake of small quantity of methanol can be, can be lethal, comment इसके बारे में बताइए। तो पढ़ते हैं, आपको मैं एक बात बता दूं तो आंसर लिखा आपको स्क्रीन पे, ठीक है। मेथेनॉल ऑक्सीडाइज करके मेथेनॉल बनाएगा लीवर में, इन द लीवर, ठीक है, जो कि हमारे लिए बेटा क्या होगा, जो कि हमारे लिए क्या हो सकता है, जिससे हमारे मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ब्लाइंडनेस हो सकता है। और क्यों हो सकता है बेटा, पूरा आंसर रीड कर लीजिए। लिखा हुआ है कि methanol cause coagulation of protoplasm. इधर आओ, इधर आओ, मैंने क्या बोला क्वेश्चन में, क्या small amount of, uh, small amount of methanol can be lethal. इसका मतलब यह है कि अगर आपने मेथेनॉल को देखो, मेथेनॉल वैसे ऑक्सीडाइज हुआ या मेथेनॉल बना, लीवर की बात हो रही है उसमें, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि ये प्रोटो, इसमें क्या लिखा है स्टूडेंट, देखो रीड करो कि methanol causes coagulation of protoplasm, जिसके वजह से आपकी ब्लाइंडनेस, आप ब्लाइंडनेस की तरह, ब्लाइंडनेस हो सकता है ऑप्टिक नर्व वगैरह पे, मतलब ये अफेक्ट करता है हमारे लिए, मतलब हार्मफुल ही है ये। समझ में आया? इतना स्टेटमेंट इसका लिखोगे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन थे, इसमें कोई आपको कोई दिक्कत की परेशानी नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a gas is evolve when ethanol react with sodium. क्या बात है सर, क्या बात है सर। अगर, अगर, अगर एथेनॉल का रिएक्शन हम कराते हैं सोडियम के साथ, ये प्रॉपर्टी तो मैंने आपको पढ़ाया कि when ethanol react with sodium metal, when ethanol react with metal, sodium metal से बेटा जब एथेनॉल का रिएक्शन होता है बेटा जी, तो ये Na यहाँ पे आता है, H को बेटा भगा देता है, और ये Na मुस्कुरा के निकल, मुस्कुरा के आता है ना, क्योंकि भाई जा रहा है कहीं पे अपना घूमने, तो C two H five O O N A हो जाएगा। समझ में आ रहा? और ये H बेटा यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बना दिया, हाइड्रोजन गैस, ये प्रॉपर्टी तो पता ही होगा, ठीक है।
एथेनॉल सोडियम मेटल के साथ रिएक्ट करके सोडियम एथॉक्साइड दे दिया बेटा, ठीक है, sodium ethoxide and hydrogen gas निकल गया आपका, आपका हाइड्रोजन गैस रिलीज हो गया, ठीक है। स्टेटमेंट पढ़ते हैं बेटा, सोडियम एथॉक्साइड स्टेटमेंट पढ़ो, क्या बोला, name the gas evolve and also write the balance chemical equation. ओहो, बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखना है तो बैलेंस तो कर लेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल कौन सा गैस है भाई, कौन सा गैस है ये बताओ, कौन सा गैस निकल रहा है, तो हाइड्रोजन गैस निकल रहा है, समझ में आया, hydrogen gas is the right answer. Which gas is produced when the ethanol get react with sodium metal? Sodium metal के साथ जब एथेनॉल रिएक्ट करता है तो विच गैस इज प्रोड्यूस, बेटा जी हाइड्रोजन रिलीज करेगा, बेटा जी हाइड्रोजन रिलीज करेगा। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो कमेंट बॉक्स खाली पड़े हैं, बताएँगे कि नहीं आप वहाँ पे, ठीक है सर। इसका नाम क्या बताए, वन मोर टाइम रिपीट किया जाए, सोडियम एथॉक्साइड बाबू, बाबू सोडियम एथॉक्साइड लिख लेना, समझ में आ गया, वेरी गुड। अच्छा बैलेंस करना है सर, ठीक है ठीक है, दो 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 दो, हो, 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 हाइड्रोजन पाँच और यहाँ पे छह हो गया, ठीक है, और यहाँ पे पाँच छह सात हो गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे टू लगा दूँ तो टू टू ज़ा फोर बेटा जी, यहाँ पे भी टू लगा के चेक आउट करें आप, तो यहाँ पे भी टू बार सोडियम हो गया तो टू यहाँ लगा देता हूँ मैं। अब करते हैं टू, यानी कि कितना हो रहा है भाई यहाँ पे, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा four and two O two O, yes balance हो गया इक्वेशन, ठीक है बैलेंस हो गया। बैलेंस तो टारगेट नहीं था अपना, मतलब बोल दिया तो बैलेंस करना, बैलेंस करना आपको मैंने चैप्टर फर्स्ट में सिखाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रीड करो बेटा, ठीक है, ज्यादा वक्त नहीं गुजारेंगे। Ethene is formed when ethanol at 443 Kelvin is heated, excess of concentrated sulfuric acid. What is the role of sulfuric acid in the reaction? Write the balance chemical equation. क्या बात है सर, एक बात बताओ तो अभी मैंने जिस क्वेश्चन में क्या बताया वही वाला आंसर फिर आया, ठीक है, फिर से लिखते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं। देखो जितनी बार रिएक्शंस लिखोगे ना उतना क्लियर कट माइंड में सेट होगा, तो कुछ परेशान नहीं होना। यहाँ पे बेटा C two H five O H है, तो इसको थोड़ा मैं ऐसे इसलिए लिख रहा हूँ ताकि मैं आपको बता सकूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ, कहाँ से क्या निकाल रहा हूँ, इस वजह से मैं ऐसा कर रहा हूँ। Excess concentrated H two S O four दे रहा बेटा, ठीक है, और फोर फोर थ्री केल्विन टेम्परेचर दे रहा बेटा, ठीक है। इस कार्बन से बेटा ओ एच निकाल देना और इस कार्बन का बेटा एक एच निकाल देना, तो यहाँ पे C H two double bond C H two बेटा पानी पानी हो जाएगा, बेटा पानी पानी हो जाएगा, यहाँ पे एथीन हो जाएगा। क्या बात है सर, यहाँ पे एथीन हो गया। लेकिन इतना तो क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया था यार, ये तो क्वेश्चन ने दिया था, ये तो हमने ऐसे ये क्वेश्चन ही लिखा मैंने, समझ में आ रहा है? वा-, वास्तव में तो ये क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन क्या पूछा था, अब रीड करो, अब रीड करो। वैसे वो बोला था ना कि यहाँ पे कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का रोल क्या है, It behave as dehydrating agent यहाँ पे कर रहा है, ठीक है, वर्क कर रहा है यहाँ पे। चलो स्टेटमेंट पढ़ो, क्वेश्चंस पढ़ो बेटा जी। Sulphuric acid act as dehydrating agent, और आपके सामने मैंने रिएक्शन लिख दिया, रिएक्शन लिख दिया, समझ में आया कि नहीं आया? चलो क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं, बहुत मजा आने वाला है क्वेश्चन नंबर 14 में भाई। 14 नहीं, सॉरी सॉरी 40, 40 40, ठीक है। चलो कार्बन है, ठीक है सर, ग्रुप नंबर 14 में आता है, पता है ना, अब ये ना बोलना मुझे नहीं पता, मुझसे मत पूछो ना। कार्बन ग्रुप नंबर 14 में आता है, सिंबल सी होता है, एटॉमिक नंबर 6 होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,4 होते हैं, आउटर मोस्ट में 4 इलेक्ट्रॉन होती है, वैलेंसी 4 होती है। भाई राम कथा रखो ना, मास नंबर 12 होता है, क्या लोगे अब, क्या ही लोगे बताओ, है ना, क्या लोगे। 10 मिनट के वीडियोस में मैं इतना कुछ दे दिया, अब क्या करना है आपको, ठीक है। एकदम सिंपल बना रहे Chemistry को अपन, एकदम मतलब Chemistry का धुआं धुआं हो जा रहा है एकदम, Chemistry भी शर्मा जा रही है आजकल, है ना, Chemistry शर्मा गई एकदम। क्या बात है सर, क्या बात है, एकदम मतलब Chemistry का एकदम मजा बना दे रहे हो आप लोग। क्या बोला कि बेटा कार्बन ग्रुप नंबर 14 का एलिमेंट है, पीरियोडिक टेबल में आता है, और तो और in is known as form compounds with many element, बहुत सारे एलिमेंट के साथ ये कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है बेटा। बेटा कार्बन कंपाउंड का फॉर्मेशन बहुत से एलिमेंट से मिलके करता है, ये बात तो पता है। बहुत से एलिमेंट्स, बहुत सारे कंपाउंड्स में आपने कार्बन देखा होगा, हमने देखा है सर, आपने नहीं देखा क्या? क्यों नहीं देखा sir? Write an example of compound form with a chlorine, एक एग्जांपल लिखिए जिसका एक एग्जांपल लिखिए कार्बन क्लोरीन के साथ कंपाउंड बनाए। क्या बात है सर, और क्या बोल रहा है सर? अच्छा हिंट भी दे रहा है कि क्लोरीन ग्रुप नंबर 17 में आता है, वाह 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 वाह, क्या बात है, है ना। एंड ऑक्सीजन के साथ एक एग्जांपल बनाइए, इधर आओ इधर आओ इधर आओ, कार्बन एक का एक कंपाउंड बताओ जिसमें कार्बन और क्लोरीन आए। आप जब इतने बड़े थे, नहीं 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 इतने बड़े नहीं थे, थोड़े बड़े रहोगे, नाइन्थ की बात हो रही है ना, तो <laughs> बहुत बड़े थे, ठीक है। कार्बन, ठीक है भाई, कार्बन और ऑक्सीजन, ठीक है। पहले कार्बन एंड क्लोरीन की बात हो रही है बेटा, तो कार्बन एंड क्लोरीन का बनाते हैं। कार्बन की वैलेंसी बेटा 4 होती है, क्योंकि इसका 6 एटॉमिक नंबर 2,4, लास्ट में 4 है बेटा, वैलेंसी 4 कर लेना, ठीक है। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर बेटा 17 होता है, 2,8,7, लास्ट में 7 है तो 7 माइनस 8 कर लेंगे, दैट मींस माइनस 1 आ जाएगा। बेटा जी ये माइनस हिंट करता है कि इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, वो वाला माइनस ना है, वो वाला माइनस ना है, ये माइनस हिंट कर रहा है आपको कि क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, बस इतना ही उसका नोटेशन, इतना ही हिंट देना चाहता है। क्रॉस मल्टीप्लाई नाम की एक चिड़िया होती है जो यहाँ पे चल जाएगी। सी वन वन जा सी वन, क्या बात है सर, आपको टेबल तो खूब आ रहा है। सी वन वन जा सी, बेटा यहाँ पे माइनस वन ना लगाना, 1 में किसी चीज का मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई चेंजेस नहीं आएगा, तो सी वन जा सी हो गया। सी एल का मल्टीप्लाई 4 में करने का बेटा सी सी एल फोर हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड इसका नाम है। क्या नाम है? Carbon tetrachloride. C for carbon, tetra for बेटा चार, chloride for Cl, carbon tetrachloride. One more example है, बोल रहा है कि कार्बन और ऑक्सीजन का एक कंपाउंड बताइए, एक ऐसा कंपाउंड दीजिए, एक ऐसा एग्जाम्पल दीजिए जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन आए। समझ में आया? बहुत मजा आने वाला है। कार्बन का एटॉमिक नंबर बेटा छह, दो कॉमा चार, वैलेंसी चार, मैंने चार लिखा। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर आठ, टू कॉमा सिक्स, लास्ट में सिक्स, तो सिक्स माइनस एट करेंगे बेटा जी तो माइनस टू इसकी वैलेंसी हो जाएगी। समझ में आ रहा है? दैट मीन्स ये माइनस आपको हिंट करता है कि ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। समझ में आ रहा है? वेरी गुड। क्रॉस मल्टीप्लाई नाम की चिड़िया होती है जो यहां पे उड़ जाएगी और सी टू ओ फोर हो जाएगा, सी टू ओ फोर हो जाएगा। क्या सर इतना ही छोड़ेंगे? इसको हम सिंपलेस्ट भी कर सकते हैं, सिंपलेस्ट कर सकते हैं। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, दैट मीन्स सी ओ टू आंसर हो जाएगा। This one is your right answer, C O two and C C L four, carbon dioxide and carbon tetrachloride. क्या बात है सर, अब कुछ बचा ही नहीं सर जिंदगी में, ये उसका आंसर हो गया। एक बात समझ लो, और क्वेश्चन है क्या भाई? ठीक है, यस फोर्टी तक की बात थी ना, फोर्टी कंप्लीट है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, आप वहां पे फोर्टी वन देखेंगे, बहुत मजा आएगा। अगर ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आपको समझ आया तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। And thank you for watching this video.